हेलो फ्रेंड्स मैं शखा आप सभी का इस वीडियो पर स्वागत करती हूँ आज हम इमनी की खट्टी मीटी चट्नी बनाएगे इमली की चट्नी बनाने के लिए सबसे पहले हम चार से पाच्छवारों को पानी में सोख कर लेंगे हम इसे पानी में सोख इसलिए कर रहे हैं ताकि यह सौफ्ट हो जाए और इसा काटने में आसानी रहे अब हम 100 ग्राम इमली लेंगे और इसे एक बार पानी से दूल लेंगे अब हम इस बाउल में करीब एक लास पानी डालेंगे और इसे ऐसे ही दस मिन्ट के लिए छोड़ देंगे दस मिन्ट हो चुकी है देखिए इमली सॉफ्ट हो गई है अब इसको मसलते हुए इसका सारा रस निकाल लेंगे देखिए रस निकल चुका है अब हम इसे छान लेंगे इसे रगरते हुए इसका सारा पानी निकाल लेंगे इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे देखिए इसका सारा रस निकल चुका है इमली का सारा पानी तो निकल गया है अब एक कड़ाई लेंगे और उसे गरम करेंगे कड़ाई को हम हलकी इस पर ही रखेंगे अब इमली के पानी को कड़ाई में डाल देंगे हम इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं डालेंगे अब इसे थोड़ी देर के लिए उबलने देंगे देखिए इसमें उबाल आ चुका है अब इसमें धाई सो ग्राम चीनी डालेंगे और अच्छे से मिला लेंगे अब इसमें एक चमसोट पाउडर एक चमस्लानमिश पाउडर एक चमस्स सोंस पाउडर एक चमस्जी जीरा पाउडर एक चमस्ज गरम मसाला एक चमस्ज काला नमक और स्वादनों सार नमक डालेंगे और सभी इको मिला लेंगे अब इसे उबलने देंगे हम इसे तब तक उबा लेंगे जब तक हलकी काड़ी न हो जाए इसे हम मीडियम गेस पर ही उबलने देंगे जब तक चटनी उबल गई है तब तक हम च्वार को काट लेते हैं देखिए च्वार कितने सॉफ्ट हो गई है इसका बीच निकाल देंगे जब चटनी में अच्छा सा उबाल आ जाए तब च्वार को इसमें डाल देंगे अब इसमें कटे वच्छारे और पान से च्वार किश्विश डालेंगे देखिए ये हलकी गाड़ी हो चुकी है अब कैस बंद कर देंगे अब इसे थंडा होने देंगे फिर इसे एक कंटेर्र में निकाल लेंगे इससे अपने करीब आदे खंटे के लिए थंडा होने के लिए रख दिया था इस थंडा भी हो चुका है अब इसे एक बढ़ चला कर देख लेते हैं देखे ये कितनी गाड़ी हो चुकी है, खंड़ी उने पर ये और भी गाड़ी हो जाती है अब इसे एक कंटेरियर में नकाल लेंगे इमली की चटनी बनकर तयार है आप इसे प्रिज में दो से तीम मैने के लिए स्चोर कर सकते है फ्रिज में रखी रखी है काफी गाड़ी हो जाती है इसलिए जब भी आपको उसका यूज करना हो तब आप थोड़ी से चटनी एक कंटोरी में निकाल कर उसमें थोड़ा सा गुनवना पानी डाल कर उसे अच्छे से मिला लें और फिर उसका यूज कर सकते है आप इसे धही पकोड़ा और राज कर चरी में डाल कर इंजोई कर सकते है मैं अलड़ी इन सब चीजों की वीडियो बना चुकी हूँ आप इने चैनल पर जाकर देख सकते है अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आईए हो तो इस वीडियो को लाइक और इस चैनल को सब्सक्राइब करना नाम भूल रहे मिलते हैं नेक्स वीडियो में